कि नमस्कार ड्यूस क्लिक में आपका स्वागत है आज हम फिर चर्चा करेंगे ओमिक्रॉन के बारे में जो इस वक्त लग रहा है कि दुनिया में तेजी से फैलना शुरू किया है साथ आफ्रिका से पहले अभी जो हमारे पास आख्रे है लगता है कि जर्मनी यूके अमरीका यहां भी इसका बढ़ोतरी काफी हद तक जारी है हलांकि शुरूआती दौर है तो अभी भी देखना पड़ेगा आख्रे कैसे जाते हैं हमारे साथ है सत्यीत रत जो हमेशा इन चीजों के बारे में हमारे साथ चर्चा करते हैं सत्यीत ओमिक्रोन की बढ़ोतरी का कुछ फिगर सब हमारे सामने है आपके साथ सामने भी चार्ट पे है यह जो बेटफर्ट साब है नेक्स ट्रेंड का चार्टिंग के काफी और पुराने जो नसल है नए नसल है उसकी काफी वो छानबीन करते हैं दुनिया में आने जाते हैं उनके आंक्रे के मताबिक जो दिख रहा है हमें कि शुरुवाती दोर की जो फिगर से काफी कंसिस्टेंट है एक दूसरे से मिलते हैं और इसकी डेल्टा को रिप्लेस करना संभावना लगता है इससे बढ़ रहा है और यूके कि वहां पर जो अभी एक क्या क नसल हो जाएगा इंग्लेंड यूके में भी तो इस इन आक्रों को देखके आपका क्या हिस पर टिपपनी है क्या हम इसको मान सकते हैं कि हर जग़ पे ऐसा होगा जैसे डेल्टा ने हर जग़ पर दुनिया में अपने बढ़हतरी जारी करके डॉमिनेंट नसल बन गया क्या यू चैट्र गारे हैं तो प्रबीर जो आप जिसúpिस्ति लीशन का जिकर कर रहे हैं आप इसके लेकर जो एक सख्या वयग्यानिक नजरिया है उसमें काफि माहिर माने जाते है तो उन्होंने जो विशलेशन दिखाया है जो हमारे सामने है तो इसमें चार देशों का विशलेशन दिखाया है एक जर्मनी है, एक दक्षिन अफरीका है, एक बरतानिया है और एक अमरीका है और इसमें चारों देशों में गोर तलब बात ये है कि आंकड़े बहुत अलग-अलग है दक्षीनी अफरीका में ओमिक्रॉन नसल के आंकड़े हजारों में हैं बरतानिया में ओमिक्रॉन नसल के आंकड़े अभी सैकड़ों में हैं जर्मनी में या अमरिका में अभी 100 के बीमारियों के आंकड़े इतने अलग-अलग है, इसके बावजूद भी बढ़ंत की जो ढलान है, बढ़ंत की जो चड़ान है, ढलान ना कहें, चड़ान कहें, तो बढ़ंत की चड़ान चारों देशों में एक जैसी है, बेटफर्ड साहब इसी और अंगुली निर्देश कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ये बड़ी गहुर तलब बात है कि चड़ान बिलकुल एक जैसी है चारों देशों में, हलां कि जैसे हमने कहा बीमारियों के आंकड़े अलग हैं, हलां कि जैसा बेटफर्ड साहब जिकर करते हैं कि टीका कृत लोगों के प्रमान चारों देशों में बिलकुल अलग अलग हैं, दक्षिणी अफरिका में 20-25 फीसदी लोग पूरी तरीके से टीका कृत हैं, बरतानिया में और ज्यादा है, जर्मनी में उससे भी ज्यादा है, हलां कि अमरीका में उससे थोड़े कम हैं और इन सब फरकों के बावजूद चड़ान बिलकुल एक दूसरे जैसी है, इसका मत लब, बेटफर साहब का कहना ये है, और सुसंगत लगता है कि ओमिक्रॉन नसल काफी तीजी से फैलने के काबिल है, और इसमें ओमिक्रॉन नसल को कोई बड़ा फरक नहीं पड़ता कि क्या लोग टीका कृत हैं या नहीं है, उनमें संक्रमन ओमिक्रॉन की नसल से हो ही या तो यूं कहें कि टीका करंड से ओमिक्रॉन नसल की फैलाव पर बहुत थोड़ा फरक पड़ें, बहुत बड़ा फरक ना पड़ें, लेकिन ये बात सब संक्रमन को लेकर हैं, यानि कि इंफेक्शन को लेकर हैं, गंभीर बीमारी को लेकर नहीं, गंभीर बीमारी के आंक बीमार रोगी हैं, कल परसों ये कहा गया कि हस्पतालों में से दस गंभी रोगी ओमिक्रॉन के हैं, एक की मौत हुई, तो इन आकड़ों से यूँ कुछ कहा जा सकता है, कि दक्षिन अफरीका में जो पैग्यानिक कह रहे हैं, उसको पुष्टी मिले, और वो ये है कि ओमिक्रॉन नसल, उतनी गंभीर समस्या पैदा नहीं करती बीमारी की, पैलती जड़ जरूर है, संक्रमन जरूर होता है, लेकिन बीमारी की गंभीरता थोड़ी कम है, अब उसमें सवाल ये उठता है, कि क्या ये बीमारी की गंभीरता कम होना, ये कोमिक्रॉन नसल का एक सवाभाविक बुणधर्म है, या फिर, चूंकि ये टीका कुरुत लोग से थे infections पहले हो चुका है एक बार तो इसलिए भी natural immunity कुछ चत तक होने के वजह से और अमरीका जर्मनी UK में vaccine के वजह से तो कह सकते हैं गंभीरता का संभावना कम हो सकती है South Africa में young लोगों को काफी omicron की बिमारी दिखाई पड़ रहा है तो ये भी वजह है कि वहाँ vaccine इतने पैबाने पे young लोगों को नहीं मिला है तो ये सब वजह से अभी भी omicron का figures कम होना हो सकता है इस वजह से है इस वजह से भी हो सकता है कि काफी नई बिमारी है और गंभीर बिमारी नजर आता है 10-15 दिन के बाद अभी भी चाहे अमरीका हो चाहे यूके हो ये बहुत बड़े संख्या में पुरानी बिमारी 10-15-20 दिन के नहीं हुए है तो ये भी हो सकता है बिल्कुल हो सकता है लेकिन अगर आप साउथ ऐफरिकाई आंकड़े देखें और पहले साउथ ऐफरिकाई छे महीने पहले लक्षणी ऐफरिका में जो एक आंकड़ों की लहर आई थी उसके साथ साथ मृतकों के आंकड़े भी पढ़े थे बत और लहर के तो उन आकड़ों के थोड़ा गौर से देखें और ये ओमिक्रों वाली लहर की ओर देखें तो लगता यूँ है कि अगर ओमिक्रों नसल बिल्कुल साउथ ऐफरिका के लिए डेल्टा नसल जैसी होती तो अब तक मृतकों के आकड़े बढ़ने लगते और वो अभी भी बढ़े नहीं है तो अब हो सकता है कि आगे जाके बढ़ेंगे लेकिन जहां तक आज के आकड़े हैं वो ये कह रहे हैं कि ओमिक्रों नसल के गंभीर बीमारी को लेकर असरात थोड़े सौम्य है थोड़े थोड़े इतनी गंपेरता नहीं दिखा रहे हैं लेकिन इसके खिलाफ हमने इस बात को नजरंदाज नहीं करना चाहिए कि अगर फैलाव की रफ्तार बहुत ज्यादा हो तो जितने भी कम मात्रा में बीमार रोगी निर्मान हो लहर में तेज रफ्तार की फैलाव के कारण हर हफ्ते रोगियों की संख्या बहुत बड़ी हो तो स्वास्त व्यावस्ताओं पर विप्रीत असरात होंगे ही तो इसलिए हमने ये कहकर सुस्त नहीं रहना चाहिए कि भई बिल्कुल सौमे तरीके का विशाण है इस नसल में कोई बहुत ज्यादा बीमारी का दम नहीं है तो हमने चिंदा करने का कोई कारण नहीं है यह मानना सरासर आज की तारीख में हमारी यह गलत होगा हमें हर एक वो कदम उठाना चाहिए जो इस रफ्तार को नियंद्रण में ला सके सतीजी और एक कहा जाता है कितना सचाई है आप बताएंगे कि इस तरह के जो वाइरस होते हैं तो उनका धीरे धीरे उनका जिस कहते हैं लोगों को च्छती करना ज्यादा बिमार करना मौत के तरह ले जाना यह उनके लिए एविलूशनी टर्म पर इतना अच्छा नहीं है स्मॉल पॉक्स वाइरस था और हम जानते ही हैं कि हजारों साल तक इसका असर उसी तरह रहा तो यह क्या कहना सही होगा कि वाइरस तो ऐसी अपने आप जो है कामूब में आ जाते हैं यह ऐसी एक संकलपना है जो विशिश सबूतों को लेकर अपनाई जाती है उस विग्यान है लेकिन उसे इस तरीके से सर्वसाधारन रूप से ग्रहीद धरना बिल्कुल सरासर गलत होगा एक तो अपन पिछले साल भर से कहते आए हैं कि हमने दबाव डाला है विशानू की जनसंख्या पर सार्सकोफ दो की विशानू की जनसंख्या पर हमने दबाव यह डाला है कि हमने उसका फैलाव मुश्किल कर दिया है और फैलाव मुश्किल यूं कर दिया है कि हमने शारीरिक दूरीकरण के चंद उपाय अपनाए है तो जब वो हो तब विशानूं की जनसंख्या में से जो नई नसलें उभर के आएंगी वो और ज्यादा अच्छे तरीके से फैलाव में काबलियत रखी लेकिन उस गुणधर्म से ही फिर ये दबाव चुड़ा है या वैसे बढ़ने से उसकी काबलियत बढ़ने से ज्यादा गंभीर बीमारी पैदा होगी या कम गंभीर बीमारी पैदा होगी ये कोई दबाव का मसला नहीं है और उसलिए अपन ये कह नहीं सकते कि ये यूं होगा क्यूं नहीं होगा ये सब कुछ कहने के लिए हमारे पास कोई ठोस धांचे नहीं है कोई कोई ठोस सबूत नहीं है तो इस तरह की अपेक्षाएं हम ना रखें इसी में सेयन अपन है। सत्य जी दूसरा चार्ट जो हमारे दर्शकों को दिख रहा है उसमें अगर आप देखें तो देखेंगे वैक्सीन की जो विशमता है डिफरेंशियेशन बहुत ज्यादा है। इस पे देखेंगे अमरीका और यूके का अगर आक्डे जोड़ें जो बूस्टर डोस जिनको मिल चुका है तो लो इंकम ग्रूप जिस पे बड़े संख्या में आफरिका की देश शामिल है तो उसमें लो इंकम ग्रूप की टोटल वैक्षिनेशन से बूस्टर डोस ज्यादा है इस वक्त भी दुनिया बूस्टर डोस की ओर जा रहा है हमारे हां भी इंदोस्तान में भी बूस्टर डोस की बात हो रही है पर अगर नए नसल निकलते हैं जहां पर वैक्सीन कम है जहां पर लोगों में प्रोटेक्शन कम है तो यह जो बढ़ोत्री है यह हमको बार-बार बिलेगी अगर यह सही है तो इसका मतलब है कि जो वैक्सीन बनाते हैं उसका मुनाफ़ा तो बढ़ता रहेगा पर बीमारी कम नहीं होगा और दुनिया की जो कोविट की इस वक्त असर है अर्थनीतिक रूप से एम्प्लॉइमेंट के रूप से विशमतायों के रूप में वो सब बढ़ता जाएगा तो इस पे नहीं लगता आपको कि हम दुनिया के तौर पे मानविक रूप से एक बहुत ही क्या कहेंगे इस रास्ते पे जा रहे हैं जो चंद लोगों को बुनाफ़ा के लिए दुनिया को एक खत्रे में जोक रहे हैं बिल्कुल मैं तो यूं कहूंगा कि आपने जिन विशमताओं का जिकर किया उनके तले एक बुनियादी रूप से टीका करण की विशमता है जो इस चित्र में साफ दिखाई दे रही है अगर हमारे दर्शक इस चित्र को गौर करें तो देख पाएंगे कि दुनिया के अमीर देशों में सिर्फ दो अमीर देशों में बरतानिया और अमरीका में आठ करोड बूस्टर डोज दिये गए हैं टीकों के तो इसे विशमता ना कहें तो और क्या कहें लेकिन इसमें तीन वैग्यानिक मुद्दे भी उभर के सामने आते हैं पहला मुद्दा जिसका हम कर चुके हैं वो यह है कि दक्षीनी अफरीका में हालांकि वो अमीर देशों में से एक नहीं है लेकिन वहां पे टीका करन का अभियान कुछ हद तक जारी रहा है और इस वेचे से जो रद्व्यक्ति हैं जो जो साठ साल के उपर के व्यक्ति हैं उनमें बड़े पैमाने पर टीका करन हुआ है और जैसा कि आपने जिकर किया था कि दक्षीनी अफरीका में आम तोर से ओमिक्रॉन का संक्रमन जवान और मिटले इजट लोगों में दिखाई दिया है दुनिया के हर गरीब देश में ये भी अवस्था नहीं है कि सभी बूड़ों का टीका करन हुआ है ये सोचने वाली बात है एक दूसरी बात ये जो हम जिकर करें थे बरतानिया का यूके का डेटा लेकर के वहां पे हालांकि हजारों में ओमिक्रॉन के केसे सामने आ रही हैं लेकिन हस्पतालों में या मृतकों में अभी तक उनका वो उतने बड़े पैमाने पर नहीं दिख अपन यूं कह सकते हैं कि चुंकि बड़े पैमाने पर टीका करन है तो इसलिए सभी आयू गुटों में टीका करन हो गया है इसलिए बीमारी की समस्या गंभीर बीमारी की समस्या काम है तो इस तरीके से दक्षीनी अफरीका और बरतानिया में एक तरीके से नतीजा ये सामने आता है कि जो दो डोस का टीका करन अभियान दुनिया भर में चलना चाहिए था अभी भी सही माइने में चला नहीं है जैसा कि इस चित्र से साबित होता है वो ही आज भी उमिक्रोन नसल के लिए भी सबसे ज्यादा व्यवहारी रास्ता है हमारे लिए बीमारी गंभीर बीमारी और मृत्कों की संख्याएं कम करने के लिए और उस रास्ते से ना जाकर सिर्फ अपने अपने संकुचित नजरिये से अपने आपको बूस्टर डोस देने की बात इन हलात में करना ना व्यवहारी है ना मानवी है ये मेरा क्याना है हमारे दर्शकों को लिए बताना चाहेंगे कि हम पहली भी इसकी जिकर कर चुके हैं कि अगर हमारे पास वैक्सीन बनानी की छमता की वृद्धि की जाती दूसरे देशों में और कंपनियों को ये जानकारी दी जाती तो आज हमारे लिए चाहे गरीब देशों चाहे अमीर देशों की बूस्टर डोज हो दोनों करना संभाव था पर अभी भी चाहे येरोपियन यूनियन की कुछ देश हो अमरीका की कंपनियां हो वो अभी भी इस चीज को करने के लिए तयार नहीं है तो ये सवाल नहीं है डोज वर्सेस एक्चुल वैक्सिनेशन सवाल है दोनों चीज की जा सकती है अगर मुनाफ़ा का नजरिये छोड़ के हमें इस चीज को सामने रखे कि दुनिया के लिए आम जनता के लिए क्या हितकारक होगा और यही रास्ता सतीजित कह रहे हमें कि हमारी ये लक्ष होना च जाए और उसके साथ साथ जो लोगों को बूश्टर डोज जरूरी है वो भी दिया जाए और करने की छमता में हमारी कमी नहीं है सिर्फ कमी है कि उसमें हमारी विल होना चाहिए इसमें दिल होना चाहिए कि हम COVID-19 के खिलाफ एक युद्ध विश्व युद्ध जारी करे ना आज के लिए इतना ही हम इस चीजों इस चर्चा को जारी रखेंगे आपके साथ मिलेंगे ना देखते रहिएगा न्यूस क्लिक और हमारे वेबसाइट में भी आईएगा